नमस्कार दोस्तों, मैं Kamlesh Shakya paper hacker YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम देखने वाले हैं BA 1st semester में Psychology. आज देखने वाले हैं यूनिट सेकंड में सेकंड क्वेश्चन देखने वाले हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं यूनिट सेकंड का सेकंड जो क्वेश्चन है वो क्या है। प्रत्यक्षीकरण क्या है, इसके निर्धारक कारकों का वर्णन कीजिए। यानी कि हमको क्या देखना है, प्रत्यक्षीकरण क्या है, इसके निर्धारक के बारे में जानना है और इसके कारक के बारे में जानना है, ठीक है। यही क्वेश्चन आपसे दूसरी तरीके से पूछ लेगा, ठीक है। कैसे पूछ लेगा, प्रत्यक्षीकरण की अवधारणा की व्याख्या कीजिए तथा इसकी विशेषताएं बताइए, ठीक है। इसमें क्या पूछा है, प्रत्यक्षीकरण की अवधारणा की व्याख्या कीजिए तथा इसकी विशेषताएं बताइए, ठीक है। तो आइए जानते हैं हम इसकी विशेषताएं, कारकों और इसकी अवधारणा के बारे में, ठीक है। तो देखिए, प्रत्यक्षीकरण ज्ञान की दूसरी सीढ़ी है, यानी प्रत्यक्षीकरण क्या है, ज्ञान की जो है दूसरी सीढ़ी है, ठीक है। अपनी ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से व्यक्ति बाह्य जगत के संपर्क में आता है। क्या है, ज्ञानेंद्रियों, कितनी है, ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से जो आप मनुष्य है वो बाह्य जगत में आता है, ठीक है, बाह्य जगत से संपर्क बनाता है, ठीक है। और किसी वस्तु या उद्दीपक के संपर्क में आते ही, यानी क्या है, किसी वस्तु या उद्दीपक के संपर्क में आते ही स्नायु प्रवाह उत्पन्न होते हैं, ठीक है। ये स्नायु प्रवाह मस्तिष्क के से संबंधित अंगों द्वारा प्राप्त किए जाते हैं। क्या है, ये स्नायु जो प्रवाह है वो मस्तिष्क के संबंधित अंगों द्वारा प्राप्त किए जाते हैं, ठीक है। यह प्रक्रिया संवेदना कहलाती है। ये जो प्रक्रिया है वो क्या कहलाती है, संवेदना कहलाती है। संवेदना एक मानसिक क्रिया है। संवेदना क्या है, संवेदना एक मानसिक क्रिया है जिसके द्वारा हमें बाह्य जगत के उद्दीपकों के विषय में आभास मात्र होता है। क्या है, बाह्य जगत के उद्दीपकों के बारे में पता चलता है, आभास होता है उनका, ठीक है, किंतु उसका अर्थ स्पष्ट नहीं होता। किंतु क्या है, उसका अर्थ स्पष्ट नहीं होता है। जब इस संवेदना को अर्थ प्रदान किया जाता है तो यह संवेदना प्रत्यक्षीकरण बन जाती है। यानी कि जब इस संवेदना को अर्थ प्रदान किया, अर्थ दिया जाता है तो यही संवेदना प्रत्यक्षीकरण बन जाती है, यही प्रत्यक्षीकरण कहलाता है, ठीक है, जो कि हमसे पूछा गया है। इस प्रकार प्रत्यक्षीकरण संवेदना को उचित अर्थ से संबंधित करने की मानसिक क्रिया है। क्या है प्रत्यक्षीकरण? प्रत्यक्षीकरण है।
संवेदना को उचित अर्थ से संबंधित करने की मानसिक प्रक्रिया प्रत्यक्षीकरण है, अतः उपयुक्त संवेदना ही प्रत्यक्षीकरण कहलाती है। ठीक है, यानी कि उपयुक्त संवेदना यानी एक संवेदना ही प्रत्यक्षीकरण कहलाती है। ठीक है, कुछ मनोवैज्ञानिकों ने अपने विचार प्रस्तुत किए हैं, तो देखते हैं कौन-कौन मनोवैज्ञानिक हैं। कॉलिंस तथा ड्रेवर के अनुसार, कॉलिंस तथा ड्रेवर ने कहा है संवेदना द्वारा किसी वस्तु या परिस्थिति को तुरंत समझ लेना प्रत्यक्षीकरण है। क्या है? संवेदना द्वारा किसी वस्तु या परिस्थिति को, किसी वस्तु या परिस्थिति को तुरंत समझ लेना, एकदम समझ लेना क्या है? प्रत्यक्षीकरण है। ठीक है, अगला स्टेंगर के अनुसार ज्ञानेंद्रियों द्वारा बाह्य वस्तुओं या परिस्थितियों का ज्ञान प्राप्त करने की प्रक्रिया को प्रत्यक्षीकरण कहते हैं। यानी ज्ञानेंद्रियों द्वारा बाह्य वस्तुओं, बाहरी वस्तुओं या परिस्थिति, किसी भी परिस्थिति का ज्ञान प्राप्त करने की प्रक्रिया को प्रत्यक्षीकरण कहते हैं। ठीक है, प्रत्यक्षीकरण कहलाता है। अगला है रायबर्न के अनुसार, ये जो परिभाषा है ये आपको याद करनी पड़ेंगी। ठीक है, इनका, इनको बना के नहीं लिख सकते हैं। ठीक है, ये आपको याद करनी ही करनी पड़ेंगी। ठीक है, अनुभव यानी इस रायबर्न के अनुसार, रायबर्न ने क्या कहा है कि अनुभव के अनुसार संवेदना की व्याख्या करने की प्रक्रिया प्रत्यक्षीकरण कहलाती है। क्या वो कहा है इन्होंने? अनुभव के अनुसार संवेदना की व्याख्या, हमारा जो अनुभव होता है उसके अनुसार। ठीक है, संवेदना की व्याख्या करने की प्रक्रिया को प्रत्यक्षीकरण कहते हैं। ठीक है, हम कोई कार्य करते हैं तभी तो हमें अनुभव प्राप्त होता है ना। उपयुक्त परिभाषाओं के आधार पर कहा जा सकता है कि प्रत्यक्षीकरण एक ऐसी मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया है। प्रत्यक्षीकरण क्या है? मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया है जिसमें उद्दीपकों का स्नायु आवेग के रूप में मध्यस्थकारी प्रक्रियाओं के आधार पर अवशोषण किया जाता है। ठीक है, उसके पश्चात उसे पूर्व अनुभवों से जोड़कर, उसके बाद उसे पूर्व अनुभवों से जोड़कर अर्थ प्रदान किया जाता है। ठीक है, यानी कि उसके बाद में क्या है, उसे पूर्व के अनुभवों से जोड़कर एक अर्थ प्रदान किया जाता है। ठीक है, वास्तव में प्रत्यक्षीकरण प्राप्त सूचनाओं के प्रक्रियण की एक मस्तिष्कीय प्रक्रिया, यानी कि मस्तिष्क से यानी माइंड से हमारे रिलेटेड प्रक्रिया है। ठीक है, अब आइए जानेंगे प्रत्यक्षीकरण की विशेषताएं क्या है। प्रत्यक्षीकरण की विशेषताएं, इनके बारे में हम जानेंगे, ठीक है। तो इसकी विशेषताएं निम्नलिखित है, बहुत सारी हैं, ठीक है। आइए एक एक करके देखते हैं। प्रत्यक्षीकरण में पूर्ण स्थिति का ज्ञान, ठीक है। प्रत्यक्षीकरण में पूर्ण स्थिति का ज्ञान यानी पूरा, किसी भी स्थिति का पूरा ज्ञान, ठीक है। प्रत्यक्षीकरण में हमें पूर्ण स्थिति या सब वस्तुओं का एक साथ ज्ञान होता है। प्रत्यक्षीकरण में क्या है, हमें सभी वस्तुओं का एक साथ ज्ञान होता है, ठीक है। उसके अलग अलग अंगों का नहीं, हमें उसका ज्ञान होगा, उसके सभी पार्ट मतलब एक पूरा ही ज्ञान होगा, ठीक है। उसके अलग अलग अंगों, उसके पार्टों का नहीं होगा, ठीक है। उसके यानी निष्कर्ष का ज्ञान होगा हमको, ठीक है। वह गत अनुभवों के आधार पर होता है, और वह ज्ञान क्या होता है, वह ज्ञान हमें गत अनुभवों के आधार पर होता है, ठीक है। अगला है प्रत्यक्षीकरण में परिवर्तन। अब देखते हैं प्रत्यक्षीकरण में परिवर्तन क्या है, ठीक है। प्रत्यक्षीकरण का आधार परिवर्तन है। प्रत्यक्षीकरण का आधार क्या है, परिवर्तन है। अर्थात परिवर्तन के कारण ही हमें प्रत्यक्षीकरण होता है, यानी जब कोई चेंजेस आता है, परिवर्तन आता है, तभी हमें प्रत्यक्षीकरण देखने को मिलता है, ठीक है। एकीकरण का गुण, किसी वस्तु का प्रत्यक्षीकरण एक इकाई के रूप में होता है, यानी क्या है, किसी वस्तु का प्रत्यक्षीकरण क्या होता है, एक इकाई के रूप में होता है। जैसे एक कुर्सी का प्रत्यक्षीकरण करते समय हम कुर्सी को एक इकाई के रूप में देखते हैं, यानी क्या है, जब एक किसी कुर्सी का प्रत्यक्षीकरण करते हैं तो कुर्सी को क्या देखते हैं हम, एक इकाई के रूप में देखते हैं, ठीक है। उसे अलग अलग भागों में नहीं देखते। कुर्सी देखते हैं तो पूरी तो देखते हैं बनी हुई एकदम, उसको अल, उसके अलग अलग पार्ट तो नहीं देखते हैं, ठीक है। तो उसको अलग अलग भागों में नहीं देखते हैं। अगला है प्रत्यक्षीकरण में अर्थपूर्ण ज्ञान होना, ठीक है। प्रत्यक्षीकरण में सदैव कुछ ना कुछ अर्थ होता है, ठीक है। प्रत्यक्षीकरण में क्या होता है, सदैव हमेशा कुछ ना कुछ अर्थ होता है, जुड़ा हुआ होता है, ठीक है। जिसे वस्तु का प्रत्यक्षीकरण होता है, यानी जिस वस्तु का प्रत्यक्षीकरण होता है उसके बारे में हम अवश्य जानते हैं, यानी जिस वस्तु का प्रत्यक्षीकरण हो उसके बारे में हम अवश्य जानते हैं, उसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं, ठीक है।
अगला है नंबर पांच, प्रत्यक्षीकरण में अंतर, ठीक है। एलिस क्रो का विचार है। एलिस क्रो कौन है? मनोवैज्ञानिक, ठीक है। उनका एक विचार है, क्या है? व्यक्तिगत भिन्नताओं के कारण व्यक्तियों के प्रत्यक्षीकरण में अंतर होता है, यानी कि व्यक्तिगत भिन्नताओं के कारण व्यक्तियों के प्रत्यक्षीकरण में अंतर होता है, ठीक है। हम व्यक्तियों में क्या है, व्यक्तिगत भिन्नताएं पाई जाती हैं, ठीक है, तो इसी वजह से उनके प्रत्यक्षीकरण में भी अंतर पाया जाता है, ठीक है। यदि दो व्यक्ति एक ही समय में किसी वस्तु या घटना को देखते हैं, घटना को देखते हैं तो उनकी रुचियों, गत अनुभवों, शारीरिक दशा, अवधान की मात्रा आदि में अंतर होने का कारण, ठीक है, उनकी क्या है, रुचियों में भी अंतर होगा, ठीक है, अनुभवों में भी अंतर होगा, ठीक है, और शारीरिक दशा होगी उसमें भी अंतर पाया जाता है, ठीक है। अंतर होने के कारण उनके प्रत्यक्षीकरण में अंतर होता है, ठीक है। जब इनमें अंतर होगा, ठीक है, यानी रुचियों में अंतर होगा, अनुभवों में अंतर होगा, शारीरिक दशा में अंतर होगा, यानी डिफरेंट होगा, ठीक है, तो प्रत्यक्षीकरण में भी अंतर होगा, अवश्य होगा, ठीक है। अगला है विचार का साहचर्य, ठीक है। जब व्यक्ति किसी वस्तु का प्रत्यक्षीकरण करता है, यानी कोई व्यक्ति किसी वस्तु का प्रत्यक्षीकरण करता है तो उससे संबंधित अन्य बातें उसे याद आ जाती हैं। क्या है, जब कोई व्यक्ति किसी वस्तु का प्रत्यक्षीकरण करता है तो उसके बारे में वो पहले से जानता है, ठीक है, तभी तो प्रत्यक्षीकरण करता है। तो उससे रिलेटेड जब प्रत्यक्षीकरण करता है तो उससे रिलेटेड कई बातें उसे याद आ जाती हैं, ठीक है। जैसे कच्चे आम का प्रत्यक्षीकरण करते ही खट्टेपन का स्वाद स्मरण हो आना। जैसे अब किसी व्यक्ति ने या किसी मनुष्य ने वो आम खाया होगा, ठीक है, तभी तो उसे आम का स्वाद पता होगा। अब आम का प्रत्यक्षीकरण करेगा तो उसे खट्टेपन का स्वाद पहले से ही आ जाएगा, ठीक है, खाने से पहले खट्टेपन का स्वाद आ जाएगा कि आम खट्टा होता है, ठीक है। तो ये थे। अब देखते हैं अगला, प्रत्यक्षीकरण के निर्धारक, प्रत्यक्षीकरण के निर्धारक कारक, ठीक है। प्रत्यक्षीकरण के निर्धारक कारकों को निम्नलिखित तीन भागों में विभाजित किया। अब वो तीन भाग कौन कौन से हैं, आइए उनके बारे में जानेंगे। फर्स्ट है आपका व्यक्तिगत कारक, ठीक है। फर्स्ट जो पार्ट है, फर्स्ट भाग है, वो आपका है व्यक्तिगत कारक। व्यक्तिगत कारकों की तीक्ष्णता से व्यक्ति का प्रत्यक्षीकरण प्रभावित होता है। इन कारकों के प्रमुख कारक निम्नलिखित है, ठीक है। इनमें इसके जो भाग हैं फर्स्ट के, वो निम्नलिखित हैं, ठीक है। आइए वो कौन कौन से भाग हैं। शारीरिक मनोवैज्ञानिक आवश्यकता, ठीक है। पहला कौन सा है? शारीरिक तथा मनोवैज्ञानिक आवश्यकता। प्राणी के अभिप्रेरणा में भूख, प्यास, उपलब्धि तथा अन्य आवश्यकताओं का पर्याप्त महत्व है। यानी कि क्या है कि किसका इसका महत्व है? भूख, प्यास, उपलब्धि तथा अन्य आवश्यकताओं का पर्याप्त महत्व है। जो उसके जीवन से रिलेटेड जो उसकी आवश्यकताएं हैं उनका क्या है? पर्याप्त महत्व है, ठीक है। व्यक्ति अपनी शारीरिक आवश्यकताओं के अनुरूप ही उद्दीपक का प्रत्यक्षीकरण करता है। यानी क्या है? व्यक्ति अपनी शारीरिक आवश्यकताओं के अनुरूप ही, उनके अनुरूप ही उद्दीपक का प्रत्यक्षीकरण करता है, ठीक है। उसकी जो शारीरिक आवश्यकताएं होंगी उसी के लिए प्रयास करेगा, ठीक है। आशु गुड नौकरी करने के लिए जाते हैं। आशु गुड एक व्यक्ति है जो नौकरी करने के लिए जाते हैं। उनके रास्ते में एक दफ्तर का नाम 400 डी लिखा था, ठीक है। वे प्राय से फूड पढ़ा करते थे। क्या लिखा था? 400 डी। इसको वो क्या पढ़ा करते थे? फूड पढ़ा करते थे, ठीक है। इससे स्पष्ट होता है कि आशुगुड़ अपनी विशेष शारीरिक आवश्यकता के कारण 400 डी को फूड पढ़ा करते थे, ठीक है। उनके विशेष आवश्यकता थी, इसीलिए वो 400 डी को फूड पढ़ा करते थे, ठीक है। अगला है, सॉरी इसी में है, प्रत्यक्षीकरण पर मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं का भी प्रभाव पड़ता है। क्या है? प्रत्यक्षीकरण पर मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं का भी प्रभाव पड़ता है। जो मनोवैज्ञानिक आवश्यकताएं होती हैं उनका भी प्रभाव पड़ता है। मैकलीलैंड तथा लिबरमैन ने एक प्रयोग के द्वारा स्पष्ट किया। मैकलीलैंड तथा लिबरमैन एक मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने प्रयोग के द्वारा स्पष्ट किया व्यक्ति का प्रत्यक्षीकरण उसकी उपलब्धि अभिप्रेरणा से प्रभावित होता है। क्या है? किसी व्यक्ति का प्रत्यक्षीकरण उसकी उपलब्धि अभिप्रेरणा से प्रभावित होता है। पोस्टमैन तथा उसके साथियों ने एक प्रयोग से यह निष्कर्ष निकाला कि व्यक्ति उन शब्दों का प्रत्यक्षीकरण शीघ्र करता है। पोस्टमैन तथा उनके साथियों ने निकाला निष्कर्ष कि व्यक्ति उन शब्दों का प्रत्यक्षीकरण शीघ्र करता है जो उसकी आवश्यकता के मूल्य से संबंधित हों, ठीक है, जो उसकी आवश्यकता से संबंधित होंगे उन पर प्रत्यक्षीकरण सबसे पहले करेगा, ठीक है, कोई भी व्यक्ति। अगला है प्रत्यक्षीकरण की जाने वाली वस्तुओं के मूल्यों का प्रभाव, यानी प्रत्यक्षण की जाने वाली वस्तुओं के मूल्यों का प्रभाव, ठीक है। व्यक्ति के प्रत्यक्षीकरण पर हम इस बात का भी पर्याप्त प्रभाव पड़ता है, किसी व्यक्ति के प्रत्यक्षीकरण पर इस बात का भी अधिक प्रभाव पड़ता है कि उद्दीपक मूल्य उसके लिए कितना है, ठीक है, यानी कि उद्दीपक मूल्य उसके लिए कितना है, ठीक है। वस्तु का मूल्य व्यक्ति के लिए जितना अधिक होता है उसका आकार उसे बड़ा मालूम होता है, यानी क्या है, किसी वस्तु का मूल्य ज़्यादा होगा तो उसे उस वस्तु का आकार बहुत बड़ा लगेगा, उसे महसूस होगा कि इसका आकार बहुत बड़ा है, ठीक है। ब्रूनर मनोवैज्ञानिक गुडमैन ने अपने मनो प्रयोग के आधार पर यह पाया कि गरीब परिवार के बच्चों के लिए, यानी ब्रूनर तथा गुडमैन ने एक प्रयोग किया, उसमें पाया कि गरीब परिवार के बच्चों के लिए सिक्कों का मान धनी परिवार के बच्चों की अपेक्षा अधिक था। यानी क्या है, जो गरीब परिवार के बच्चे हैं वो एक एक सिक्का जुटाते हैं, उनके लिए सिक्कों का ही बहुत बड़ा मान है, ठीक है। जबकि अमीर लोग क्या करते हैं ना, एक आध सिक्के को नहीं मानते हैं, ठीक है, क्योंकि गरीब परिवार के बच्चों के लिए सिक्कों का मूल्य अधिक था, ठीक है, उनके लिए सिक्का ही मिलना मुश्किल है, इसीलिए उनको सिक्कों का मूल्य ही अधिक है यहाँ पर, ठीक है। प्रत्यक्षण पर मानसिक तत्परता का प्रभाव, ठीक है। अब क्या है, प्रत्यक्षण पर मानसिक तत्परता का प्रभाव। मानसिक तत्परता शाब्दिक निर्देशों द्वारा अथवा पूर्ण अनुभूतियों से उत्पन्न प्रत्याशाओं की उत्पन्न की जाती है, ठीक है। क्या है, मानसिक तत्परता शाब्दिक निर्देशों द्वारा अथवा पूर्ण अनुभूतियों से उत्पन्न प्रत्याशाओं से उत्पन्न की जाती है, ठीक है। स्ट्रीट ने एक अध्ययन में स्पष्ट चित्र में निर्देशों के फलस्वरूप एक स्पष्ट चित्र अर्थात घोड़े पर सवार एक व्यक्ति देखा, ठीक है, यानी क्या देखा, एक अस्पष्ट चित्र देखा, ठीक है, एवं एक स्पष्ट चित्र देखा, उसमें क्या देखा, घोड़े पर सवार एक व्यक्ति, ठीक है। लीब ने सास बहू आकृति के अध्ययन से यह निष्कर्ष निकाला कि प्रत्यक्षीकरण मानसिक तत्परता से प्रभावित होता है। लीव ने क्या सास बहू आकृति के अध्ययन से, सास बहू की आकृति के अध्ययन से यह निष्कर्ष निकाला कि प्रत्यक्षीकरण जो है वो मानसिक तत्परता से प्रभावित होता है, ठीक है। अगला है प्रत्यक्षीकरण पर प्रतीकात्मक अर्थ का प्रभाव। अब देखना है प्रत्यक्षीकरण पर प्रतीकात्मक अर्थ का प्रभाव, ठीक है। व्यक्ति के लिए वस्तुओं के प्रतीकात्मक अर्थ समान अर्थ से भिन्न किसी अन्य अर्थ की ओर इशारा करते हैं, ठीक है। यानी कि किसी व्यक्ति के लिए वस्तुओं के प्रतीकात्मक अर्थ सामान्य अर्थ से भिन्न, यानी सामान्य अर्थ से भिन्न अलग, ठीक है, किसी अन्य अर्थ की ओर इशारा करते हैं, ठीक है। तथा इससे व्यक्ति का प्रत्यक्षीकरण प्रभावित होता है और इसी से ही व्यक्ति का प्रत्यक्षीकरण प्रभावित होता है, ठीक है। इस पर पोस्टमैन तथा ब्रूनर ने एक प्रयोग किया। इस पर पोस्टमैन तथा ब्रूनर ने एक प्रयोग किया, यह निष्कर्ष निकाला कि उद्दीपक के सांकेतिक मूल्य का प्रभाव उसके प्रत्यक्षीकरण पर पड़ता है, ठीक है, एवं इच्छाओं से है जो व्यक्ति की चेतना सीमा में न होते हुए भी उसके व्यवहार को प्रभावित करती है। जो इच्छाएं एवं भावनाएं चेतना से निष्कासित की जाती हैं। बबलू भाई कंट्रोल आर से हो गई ना। आज हमने क्या देखा, प्रत्यक्षीकरण के प्रभावित कारक देखे हैं, ठीक है। और इसका जो सेकंड है, ठीक है, सेकंड पार्ट है, वो हम अगली वीडियो में देख लेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, thank you.